दोस्तों हाजिर हूं फिर से एक नई वीडियो को लेकर और इस वीडियो में हम एक कंप्लीट लोन एप्लीकेशन के बारे में बात करेंगे। यहां पर दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हो कि अगर आपको पर्सनल लोन का रिक्वायरमेंट है तो आप आराम से पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो इस वीडियो को आप पूरा देखते रहिएगा। यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आप यहाँ पर रजिस्टर कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं अपने फेसबुक और जीमेल आईडी का यूज़ करके। यहाँ पे आपको इंस्टेंट डिस्पर्सल मिलता है, फुल्ली ऑटोमेटेड एंड पेपरलेस होता है, हंड्रेड परसेंट आपको ट्रांसपेरेंट देखने को मिलता है। अगेन वीडियो में दोस्तों हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको क्रिएट करना होता है अपने प्रोफाइल को। उसके लिए दोस्तों यहाँ पे आपको अपना डिटेल को एंटर करना होता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे आपको अपना नाम डालना होता है, अपना डेट ऑफ बर्थ, अपना जेंडर, ईमेल आईडी क्या है, एक आपके पास कूपन है तो वो आप डाल सकते हैं और यहाँ पे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अगेन वीडियो में दोस्तों आप आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको लोन अप्लाई करना होता है। यहाँ पे आप देखेंगे इनका चैटबॉट है, उसके थ्रू आप यहाँ पे लोन के लिए अप्लाई करेंगे। यहाँ पे फर्दर कम्युनिकेशन आपका होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो इनका चैटबॉट है वो आपसे क्वेश्चन करेगा, उसका आपको आंसर करना होगा। जैसे कि आपके पास कितने का लोन आपको चाहिए, आपको कितने का टर्म आपको चूज करना है, वो सारा कुछ धीरे धीरे आप वहाँ पे कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आप आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने होते हैं, जैसे कि आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड। अगर आप एक सैलरीड प्रोफेशनल है, आप कहीं पे जॉब करते हैं, आपकी सैलरी आती है तो यहाँ पे आपको थ्री मंथ्स का बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना होता है या आपको सैलरी स्लिप अपलोड करना होता है। उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे जो लोन का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाता है। अगर आपको अप्रूवल मिलता है तो यहाँ पे आपको अप्रूव कर दिया जाता है। उसके बाद आगे आपको अपने बैंक डिटेल सबमिट करने होते हैं, उसी बैंक अकाउंट में आपका पैसा आता है। तो I hope दोस्तों यहाँ पे जो भी हमने डेमो पार्ट को कवर किया है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। आइए दोस्तों हम वीडियो में बात करते हैं कि अगर आप सच में लोन अप्लाई करना चाहते हैं इस एप्लीकेशन के माध्यम से, तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे आपको एडवांस में सैलरी की आवश्यकता है, पर्सनल लोन की आवश्यकता है, तो यहाँ पे आपको काफ़ी कम इंटरेस्ट पर फ्लेक्सिबल ईएमआई पर लोन देखने को मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, कंपनी का कहना है कि India most preferred AI based instant loan, personal loan and salary advance app है, जहाँ पे अगर आप एक सैलरीड प्रोफेशनल हैं, आप कहीं पे जॉब करते हैं, आपकी सैलरी आती है, तो यहाँ पे बहुत ही कम इंटरेस्ट रेट पर हम आपको लोन प्रोवाइड करते हैं, कोई हिडन चार्ज नहीं है, हंड्रेड परसेंट यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी आपको देखने को मिलता है और कोई भी कोलैटरल की आवश्यकता नहीं है, ना ही कोई गारंटर की आवश्यकता है। तो दोस्तों ये आपके लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी होने वाला है कि अगर आपको लोन का रिक्वायरमेंट है तो यहाँ पे आप आसानी से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कंपनी कहती है कि जो भी पैसा है वो ट्रांसफर किया जाता है डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में, यानी जो भी लोन अप्लाई करते हैं, जो भी बैंक डिटेल आप सबमिट करते हैं, उसी अकाउंट में आपके पैसे ट्रांसफर होते हैं। दोस्तों यहाँ पे एक और अच्छी बात है कि अगर आप इस एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करते हैं तो साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे आपको शॉप नाउ पाई लेटर का आपको एक ऑप्शन मिलेगा।
यानी अगर आप यहाँ पे शॉपिंग करना चाहते हैं फ्लिपकार्ट पर या अमेज़न पर, तो इस एप्लीकेशन के माध्यम से आप शॉपिंग कर सकते हैं और पैसे आपको एक महीने के बाद या दो महीने के बाद आप ईएमआई पर आराम से चुका सकते हैं। तो यहाँ पे ये भी फीचर आपको मिल जाता है। वही दोस्तों यहाँ पे चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे और सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो एप्लीकेशन का की हाईलाइट फीचर्स है वो मैं सबसे पहले आपसे बात करूंगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे पाँच हज़ार से लेकर दो लाख तक का आपको लोन आराम से मिल जाता है। एनुअल परसेंटेज रेट की बात करें तो जीरो परसेंट से लेकर छत्तीस परसेंट आपको एपीआर देना पड़ सकता है। टेन्योर की बात करें तो बासठ दिनों से लेकर एक साल तक आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फ्लेक्सिबल रीपेमेंट का आपको ऑप्शन देखने को मिलता है, इंस्टेंट अप्रूवल मिलता है, डिस्पर्सल आपको देखने को मिलता है। कोई भी कोलैटरल की आवश्यकता नहीं है, फुल्ली ऑटोमेटेड है, कोई पेपर वर्क नहीं करना है, सारा कुछ ऑनलाइन आप घर बैठे कर सकते हैं। फास्ट एंड रिलायबल सर्विस आपको मिलता है, हंड्रेड परसेंट ट्रांसपेरेंसी आपको देखने को मिलता है और कोई हिडन चार्ज आपको नहीं देखने को मिलता है। यहाँ पे देखेंगे दोस्तों आपको इंस्टेंट कैश ट्रांसफर होता है आपके गिवन बैंक अकाउंट में, कोई भी रीपेमेंट का चार्ज आपको नहीं देखने को मिलता है। मल्टीपल रीपेमेंट की आपको ऑप्शन यहाँ पे मिल जाती है, यानी जिस भी मेथड से आप रीपेमेंट करना चाहते हैं सारा मेथड आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। वही दोस्तों हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे नीचे आप देखेंगे दोस्तों आपको एक एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे समझाया गया है कि चलिए आप बीस हजार रुपए का लोन लेते हैं तीन महीने के लिए, तो यहाँ पे जो आपका इंटरेस्ट रेट है आप देखेंगे छत्तीस परसेंट पर मंथ या पर एनम आपको इंटरेस्ट पे करना होगा। वही दोस्तों यहाँ पे प्रोसेसिंग चार्ज आप देखेंगे सात सौ आठ रुपये आपका लगने वाला है और जो पैसे आपके अकाउंट में डिस्पर्स होते हैं यहाँ पे देखेंगे उन्नीस हज़ार दो सौ बानवे रुपये आपके अकाउंट में डिस्पर्स होते हैं अगर आप बीस हज़ार रुपये का लोन लेते हैं, यानी आपका जो फ्लैट इंटरेस्ट है अट्ठारह सौ लगने वाला है। टोटल आपको रीपेमेंट करना है इक्कीस हज़ार आठ सौ रुपया, मंथली ईएमआई आपको देना है बहत्तर सौ सड़सठ रुपये और टोटल यहाँ पे आपको फी वगैरह देखने को मिलता है। तो एक छोटा सा आपको क्लैरिटी मिला होगा कि अगर बीस हज़ार रुपये का मैं यहाँ से लोन अप्लाई करूँगा तो मेरे को कितना इंटरेस्ट पे करना होगा, प्रोसेसिंग चार्ज कितना देना होगा, कौन-कौन से हिडन चार्ज यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अगेन दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन में कि कौन-कौन सी वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जो कि आपको यहाँ पे फुलफिल करना होता है। तो सबसे पहला दोस्तों आपका जो उम्र है बीस साल से ऊपर होना चाहिए। जब अगर आप एक सैलरीड प्रोफेशनल है, कहीं पे जॉब करते हैं और कहीं पे अगर आप जॉब करते हैं तो आपका जो मिनिमम मंथली सैलरी है पंद्रह हज़ार होना चाहिए, तब जाके कंपनी आपको लोन प्रोवाइड करती है। डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको एड्रेस प्रूफ के तौर पे या तो आपके पास Aadhaar card, PAN card, voter ID, licence या डीएल आपके पास होना चाहिए। पैन कार्ड मैंडेटरी है। लास्ट टू मंथ का बैंक स्टेटमेंट और लेटेस्ट सैलरी स्लिप आपके पास होना चाहिए, तब जाके कंपनी आपको लोन प्रोवाइड करती है। अब दोस्तों चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे आपको जो यहाँ पे इंटरेस्ट रेट और चार्ज आपको देखने को मिलता है, जीरो परसेंट से लेकर छत्तीस परसेंट आपको इंटरेस्ट देना होगा। वही दोस्तों बात करें यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपको अगर यहाँ पे लोन अप्लाई आप करते हैं और ड्यू डेट पर समय पर लोन नहीं चुकाते हैं तो कंपनी आपसे लेट पेमेंट चार्ज लेती है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको क्लियरली बोल रहा हूँ कि अगर आप समय पर रीपेमेंट नहीं करते हैं कंपनी को तो कंपनी एट पॉइंट एट दशमलव थ्री थ्री परसेंट के हिसाब से पर मंथ के हिसाब से आपको यहाँ पे इंटरेस्ट चार्ज करती है, जो कि मिनिमम 500 प्लस जीएसटी आपको देना होगा। मैंडेट यहाँ पे रिजेक्शन चार्ज आपको 250 प्लस जीएसटी देना होगा। यानी अगर आप अपने बैंक अकाउंट को लिंक कर देते हैं और बाद में अपने बैंक अकाउंट को हटाना चाहते हैं तो 250 प्लस जीएसटी आपको देना होगा। अगर आपका कोई भी ईएमआई बाउंस हो जाता है तो 500 प्लस जीएसटी आपको देना होगा। रीपेमेंट का चार्ज आपको यहाँ पे जीरो देखने को मिलता है। प्रोसेसिंग चार्ज आपको यहाँ पे देखेंगे चार सौ बहत्तर रुपये से लेकर ग्यारह हज़ार आठ सौ, वो आपके लोन अमाउंट के ऊपर डिपेंड करता है, जितने का आप लोन लेते हैं उसके हिसाब से आपको प्रोसेसिंग चार्ज देना होता है। तो यहाँ पे चलिए नीचे आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे अप्रूवल का प्रोसेस आपको देखने को मिलता है। लोन जो अप्रूवल मिलता है काफ़ी ज़्यादा इंस्टेंट होता है। केवल आप ई साइन करते हैं, लोन एग्रीमेंट को आप साइन करते हैं, ई मैंडेट करते हैं, ऑटो डेबिट आपका कंप्लीट होता है। लोन का जो पैसा है डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया जाता है। तो I hope दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को अभी तक देखा है तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। एप्लीकेशन के बारे में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दी है। यहाँ पे आप एप्लीकेशन का नाम देखेंगे इंस्टेंट पर्सनल सैलरी लोन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। कंपनी के लैंडिंग पार्टनर आप देखेंगे pocket instant access to cash यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। रेटिंग की बात करें तो 4.4 रेटिंग देखने को मिलता है। 15,000 से ज़्यादा लोग हैं एप्लीकेशन का रिव्यू कर चुके हैं। वही दोस्तों हम यहाँ पे डाउनलोड की बात करें तो 10 लाख से भी ज़्यादा लोग हैं एप्लीकेशन को डाउनलोड कर चुके हैं और मैंने बहुत सारा यहाँ पे इनका रिव्यू पढ़ा है। एप्लीकेशन बहुत ही धांसू है। यहाँ पे आप आराम से एप्लीकेशन के साथ भरोसा करके लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो बिल्कुल पसंद आएगा, क्योंकि मैंने वीडियो में आपको एक एक बात समझा दी है। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। चैनल पर नए हैं नीचे आपको रेड कलर का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके भाई के चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा। इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए इस तरह के नए नए वीडियो को बनाकर लेकर आता रहता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।